हाय गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ बहुत ही चटपटा, बहुत ही स्पाइसी, बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। तो वीडियो के अंत तक ज़रूर देखना। अगर चैनल पर नए हो तो प्लीज़ गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक शेयर कर देना। तो मैं यहाँ बनाने वाली हूँ soyabean chana aloo की मसालेदार सब्ज़ी। एकदम सिंपल, एकदम इजी बताऊंगी, बहुत ही कम टाइम में बन जाते हैं और बहुत ही मज़े लगते हैं खाने में। तो आइए चलिए इसे बनाते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ लिया है soyabean और ये Kali chana. तो Kali chana को मैंने ओवरनाइट सोक कर लिया है। अगर आपके पास टाइम कम हो तो गुनगुना पानी में भी आप चने को ऐड करें और दो से तीन घंटे तक इसे सोक कर दें। ये soyabean को मैंने चार से पाँच घंटे तक सोक कर लिया है। तो आइए चलिए इसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ कुकर लिया है। कुकर में मैंने चार से पाँच चम्मच Oil ऐड कर दिया है। Oil हमारे अच्छे तरीके से गर्म हो जाए तो मैं इसमें ऐड करूँगी एक Tez patta, दो Choti elaichi, एक Moti elaichi, एक लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच गोटी जीरा, एक चौथाई चम्मच Panch foran. दस से पंद्रह सेकंड के बाद मैंने यहाँ दो मीडियम साइज़ की प्याज को चॉप कर लिया था, मैं उसको इसके अंदर ऐड कर दूँगी। प्याज को ऐड करने के बाद अच्छे तरीके से हमें इसे चला देना है। उसके बाद मैं इसमें ऐड करूँगी दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। उसी बाटी में मैं थोड़ा सा पानी लेके इसमें ऐड कर दूँगी। पानी ऐड करने के बाद हमें अदरक लहसुन को और प्याज को अच्छे तरीके से भून लेना है। गैस का फ्लेम हमारा मीडियम रहेगा। उसके बाद मैं इसमें मसाला ऐड करूँगी। तो मैंने यहाँ ऐड किया है एक चम्मच Jeera powder, आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर, आधी चम्मच Garam masala powder, आधी चम्मच Dhaniya powder, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच कश्मीरी Red chilli powd, ये मैं कलर के लिए ऐड कर रही हूँ। और नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें। मैंने यहाँ अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ऐड किया है। उसके बाद हमें इसे दो मिनट तक अच्छे तरीके से भून लेना है। उसके बाद मैंने यहाँ दो टमाटर का पेस्ट रेडी कर लिया था, इसको भी मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। टमाटर ऐड करने के बाद हमें मसालों को अच्छे तरीके से भूनते रहना है। आप लोग याद रखिए गैस का फ्लेम हमारा मीडियम रहेगा, वरना टमाटर जो है वो जल सकते हैं। अच्छे तरीके से इसे चलाते रहना है। जब मसाले भुन जाए, हमारे मसालों में से अच्छे तरीके से Oil निकल जाए, तो उसके बाद मैं इसमें soyabean ऐड करूँगी। और ये मैंने एक आलू चॉप कर लिया था, उसे भी मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। बच्चे लोग को आलू बहुत फेवरेट होते हैं, इसीलिए मैंने इसमें आलू ऐड कर दिया है। आलू ऐड करने के बाद हमें इसे पाँच मिनट तक अच्छे तरीके से आलू और soyabean को भून लेना है मीडियम फ्लेम पे। जब हमारा आलू और soyabean अच्छे तरीके से भून जाए, उसके बाद हमें इसमें चने को ऐड करना है। तो ये देखिए soyabean हमारे अच्छे तरीके से भून चुके हैं। मैं इसमें चने को ऐड कर दूंगी। चने ऐड करने के बाद इसे भी हमें अच्छे तरीके से चला देना है और दो मिनट तक इसे भी मैं अच्छे तरीके से भून लूँगी। चने मैंने अच्छे तरीके से भून लिया है। उसके बाद मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। तो पानी हमें ज़्यादा ऐड नहीं करना है। इस कप से मैं यहाँ दो कप पानी यूज़ कर रही हूँ। पानी ऐड करने के बाद चने को अच्छे तरीके से हमें इसे चला देना है। उसके बाद कुकर के ढक्कन को लगा के मैं इसे चार से पाँच सीटी करवा लूँगी। गैस का फ्लेम हमारा हाई रहेगा। चार से पाँच सीटी के बाद गैस का फ्लेम को ऑफ़ करें और कुकर के ढक्कन को खोलकर चेक करें। ये देखिए, बहुत ही अच्छे तरीके से चने, soyabean और आलू हमारे गल चुके हैं। मैं आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए, चने एकदम ईजिली गल चुके हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से कुक हो चुके हैं। अब मैं इसे कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर दूँगी। मैं इसे कढ़ाई में इसलिए ऐड कर रही हूँ क्योंकि कढ़ाई में बहुत ही अच्छे तरीके से सब्ज़ी हमारे भुन जाते हैं। तो अल्टी पल्टी करके हमें इसे चला देना है। थोड़ा सा मैं इसमें पानी ऐड करूँगी। पानी मैं इसलिए ऐड कर रही हूँ सब्ज़ी जो है वो अच्छे तरीके से भुन जाए। तो पानी ऐड करने के बाद इसे मैं चला दूँगी अच्छे तरीके से। उसके बाद मैं यहाँ इसे ढकूँगी नहीं, यूँ ही खोलकर मीडियम फ्लेम पे हमें इसे कुक करना है। दस मिनट तक हमें इसे यूँ ही कुक करना है। बीच बीच में हमें सब्ज़ी को चलाते रहना है। ये देखिए, बहुत ही अच्छे तरीके से सब्ज़ी हमारे भुन चुके हैं और कुक भी हो चुके हैं। तो गैस के फ्लेम को ऑफ़ करें और गर्मा गर्म इसे सर्व करें। एकदम सिंपल और एकदम इजी बताई हूँ, बहुत ही झटपट बन जाएंगे और बहुत ही मज़े आएंगे खाने में। I hope मेरी ये रेसिपी आप लोग को अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ गाइस एक लाइक ज़रूर करना और अगर चैनल पे नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कर देना। ऐसी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ की वीडियो मैं आप लोगों के साथ शेयर करती रहूँगी। जो लोग मेरे पिछले वीडियो वॉच नहीं कर रहे हैं प्लीज़ मेरे सारे वीडियो वॉच करें और प्लीज़ गाइस वीडियो स्किप करके ना देखिए, आप लोग फुल वीडियो वॉच करें। आप लोग के सपोर्ट की वजह से ही मैं आगे बढ़ूंगी, तो प्लीज़ गाइस आप लोग मुझे ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए, ऐसे ही मुझे अपना प्यार देते रहिए। और मेरी ये रेसिपी आप लोग अपने घर में ज़रूर ट्राई करना, देखना सबको बहुत पसंद आएंगे और सब बहुत मज़े लेकर खाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में। Okay bye.